जन्पद और आया के बिधुना स्थित श्री गोपाल मिश्रा इंटर कॉलेज में विद्याले की छुट्टी के बाद 50 से अधिक बच्चों को लेकर आ रही स्कूली बस गाउ बराहार में मोड पर अनियंत्रित होकर पलट गई बस की रफ्तार अधिक होने के कारण बेला थाना क्षेत्र के बराहार पुलिया के समीब मोड पर अनियंत्रित होकर खंदी में पलट गई उसमें सवार पांच बच्चे घायल हो गए घायलों को CXC बेला से सैफई रेफर किया गया है बच्चों की हालत गंभीर बनी हुई है और आया से समबाद दाता संदीप कुमार की रिपोर्ट गोपाल मिश्रा इंटर कॉलिज जो विधुना में पड़ता है उसकी बस में लगभग 30 बच्चे थे जो मापस घर जा रहे थे इसमें इंदरगड विधुना मार्ग वो सामने से एक लोडर आ रहा था जिसके चलते सिंगल लेन के उससे बस नीचे गिर गई खाई की तरफ और बस में जो बच्चे थे उनमें से लगभग 3-4 बच्चों के खरोचे आई है एक बच्ची के माच्चे पर फोड़ी चोट आई ची जिसमें टाके लगे है मौके पर तदकाल खाने की कोर्स यो तेस्टल ऑपिसल आये मैं और डीम साब श्वय मौके पर आ गये थे जो बच्ची है उसका प्राथमी कुपचार कराने के लिए स्कूल के इंटर कॉलिज के प्रबंदर और बच्ची के परिवारी जन आ गये है और प्राथमी कुपचार में भी वर्तमाल मिस्थिती सामाने बताई जा रही है फिर भी आगे के टेस्ट कराने के लिए CT scan वगेरा कराने के लिए चिचौली ambulance से भिंजा जा रहा है वहाँ पे जो आगे का treatment है वो कराया जाएगा बस जो बताया गया है वो fitness से चल रही है डाइवर के पास license भी है कागर्ज वगेरा सब भी प्रबंदक से मांगे गए है इसमें जाच करके ज़दी कोई लापरवाई पाई जाएगी तो उसमें निमाने सार्विजिक करवाई की जाएगी